धर्मशाला में पत्रकार वारता करते हुए हिमाचल परदिश किर्कट एस्वीशेशन के प्रवक्ता वा भाजपानेता संजेश शर्मा ने हाल ही में मंत्री के नाम पर हुई ठगी पर स्थानी विजायक वा मंत्री पर निशाना साधा है। अरोप लगाया है कि स्मार्ट सीटी का टेंडर दिलवाने की बात उससे कही गई थी और मंत्री के हस्ताक्षर युक पत्र उसे दिखाया गया था जिस पर 24 जुलाई 2017 की ती थी। तो वे राज़ेपास से गोहार लगाते हैं कि इस सारे मामले की सीबियाई से जांच करवाई जाए। उन्होंने कहा कि मंत्री का नाम हस्ताक्षर डियो का दुरूपयोग होने के बावजूद स्वें मंत्री ने एफ आई आर कि नहीं करवाई क्यों आशीश को एफ आई आर करवाने को कहा गया। उन्होंने कहा कि मंत्री उक्तव्यक्ती और आशीश का आपस में क्या संबन्द है ये जांच का विशे है। संजे सर्मा ने बताया कि अपनी शिकायत में आशीश ने बताया कि कमल ने उसे कुछ साइट से भी दिखाई थी तथा इन दोनों की मुलाकात वर्ष 2016 में हुई थी। साथ ही उक्तव्यक्ती ने आशीश से 14 लाग से अधिक के टेंडर दिलवाने के एवज में 25 जार पे की राशी भी ली थी। इस अफसर पर समाज से भी अतुल भार्दवाज भी उनके साथ थे। संजे शर्मा ने आरोप लगाया है कि कॉंग्रेस सरकार और मंतरियों ने हिमाचल को आन सेल कर रखा है। सरकार मंतरियों वब परशाशन के सेरक्षन में बरस्टाजार को बढ़ावाद दिया जा रहा है। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि ऐसे कौन लोग हैं जो धर्मशाला के मंतरी के नाम पर दलाली करते हैं। धर्मशाला में स्मार्ट सिटी के पैसे का भी दुरूप योग हो रहा है। पुलिस्थान धर्मशाला के अंदर 28 तारीक को एक F.I.R. जो है वो दर्ज की गई। जिस F.I.R. के अंदर ये जिक्र किया गया कि एक शख्स जो है कमल अत्री उससे उसने जो है वो चंडीगर एक शख्स ने जो है वो स्मार्ट सिटी के अंदर किसी प्रोजेक्ट का ठेका दिलाने के लिए जो है वो उससे 10 लाख रुपया जो है वो लिया और पैसा लेने के बाब जूद कोई उसको ठेका कोई उसको काम जो है उसके एवर्ज पे नहीं दिलाया गया उस व्यक्ति को यहां धर्मशाला में भुमाया गया उसको प्रोजेक्ट दिखाये गये सब कुछ मिस्टर वालिया जो है उनको सारा वो दिखाया गया और उनसे फिर धर्मशाला के अंदर ही जो है वो 10 लाख रुपया लिया गया और 10 लाख रुपया ले उससे पहले भी जो है वो कोई 14 लाख रुपे का प्रोजेक्ट दिलाने के लिए भी जो है वो उससे पैसे लिए गए वो प्रोजेक्ट भी उसको नहीं दिलायागा इस तरह की धांदली जो है वो यहां के स्तानिय विधायक और हिमाचल सरकार के मरिश्ट मंतरी सुधीर शर्मा उनके नाम पर यह ठ अफिशल काज़ जो है ऑफिशल डियो नोट जो है उसको जो है वो अगर दिखाया गया है तो एफ आई आर जो है वो वालिया की बजाए वो एफ आई आर जो है वो सुधीर शर्मा ने क्यूं नहीं करवाई इस सारे घबले के अंदर है वो हमें कोई ना कहीं वो नजर आ र जान जो है वो हम तो परदेश के राज्यपाल महौदे से भी निवेदन करेंगे क्योंकि हिमाचल परदेश सरकार की किसी भी अजेंसी के उपर और सरकार के उपर सरकार खुद कटगरे में ठड़ी है मुखे मंतरी खुद भर्टाचार के आरोपुल से जूज रहे हैं इसलि जो है उनको बेनकाम करेंगे अगर वो नहीं राज्यपाल जो है वो समय रहते इस के उपर जो है वो कुछिट एक्शन है